को कैई वेलकम ते इसटेटी माला तो फाइनल हम लोग इस्टार्ट किये थे देनल यह उस्टे की स्टारड पहुंचुआ है तो हम लोग ने सॉलीड जॉमेट्री को पढ़ने के लिए आप लोगों सारी चीजे चीजे आना चाहिए तो वो हम लोगों ने वहां से start किये थे वो जो चीजे आप लोग को जो आना चाहिए वो हम लोग सिखाने की start किये थे तो हम लाना पहला था introduction of solid geometry वहापे हम लोग यह discuss किया था कि solid geometry में हम लोग किन-किन topics को पढ़ने वाले अब उन topics को पढ़ने के लिए किन चीज़ों की जर centroid of triangle को बात किया है फिर direction cosine of line फिर direction ratio of line फिर उसके कुछ results अब हम लोग हमारा जो अब उसके आगे के topic है उसको भी हम लोग आपर touch करेगे तो हमारा जो topic है वो है आज का projection projection आपको समझना बहुत important है और ऐसा कुछ नया नहीं है आप लोगों इसको 11 नहीं पढ़ चुका है औ projection अभी हम लोग समझते है देखहो projection को हम लोग पेले इसकी definition देखेंगे आफिर उसका example देखेंगे और फिर उसके क्या possible हो सकता है वह भी देखेंगे और उसका result है वह भी तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं projection तो मैं एक definition लिगा देता हूँ फिर हम लोग example से समझेंगे the projection of a point the projection projection of a point of a point on a line common सी बात है solid geometry पढ़ रहे है लाइन का बहुत बड़ा role होता है तो यहाँ पर ही projection में हम लोग उसको line के जरीए समझेंगे the projection of a point on a line is the foot of the perpendicular is the foot of the perpendicular इस word का meaning आप लोग को समझना है perpendicular ऐसा लिखेंगे हम लोग इसको तो जो foot of the perpendicular का meaning क्या होता है अभी हम लोग इसको example के तोर पर समझेंगे from the point of the line ठीक है from the point of the line from the point of the line okay तो अब यह जो मैंने लिखा हूँ मैं इसको आप लोग को example के तोर पर समझाता हूँ क्या लिखे है तो projection of a point on a line मतलब एक projection होंगा एक line पर तो common सी बात है यहाँ पर एक line काम करेंगी तो मैंने एक line यहाँ पर draw कर लिया मैं इसका नाम देता हूँ आप लोगों यहाँ पर P, Q देता हूँ अब बोलता है on a line on a line का मतलब यह होता है उस line के ऊपर is the foot of the perpendicular हम लोग जानते है perpendicular क्या होता है foot of the perpendicular मतलब ground level से कोई line अगर उपर जारी है तो it's called perpendicular यह होता है उसका sign तो इस point को हम लोग नाम देते है a तो अगर आप लोगों का यहाँ पर थोड़ा सा दिवाग चल रहा हूँगा तो यहाँ पर मैंने projection पूरा बता दिया हूँ तो क्या आप लोग बता सकते हो इसमें से कौनता point को हम लोग projection कहने वाले हैं ओके तो इसको कहेंगे हम लोग a- यह जो आप लोग का a point है और इस point को हम लोग नाम देतेंगे a- तो यह आपका जो a से लेके a-point है तो a- is the projection of point a इस point से लेके हम लोग ने आपे foot of the perpendicular draw किये हम इने नाम ली दिया था और मैंने पूछ लिया था ओके सॉरी तो a- is the projection of the point of the point a of the point a on the line pq on the line मतलब उस line के उपर हम लोगों ने उस projection को यहाँ पर खीचा है या फिर draw किया है on the line quantity line आप लोगों की pq यह आप लोगों की कुछ भी हो सकती है ठीक है तो यह आप लोगों को समझ गया projection क्या होता है अब हम लोग projection को और उसका update version या फिर उसको और समझने की कोशिश करते है उसको कर लेंगे हम लोग आपके तो आगे चलते हैं अभी हम लोग तो मैं आप लोग को बोलता हूँ the projection of a line segment line segment का meaning हम लोग समझेंगे आप अभी पहले पहले मैं आपको एक definition लिखा देता हूँ the projection the projection of a line segment of a line segment एक आपका कोश्चन आना चाहिए कि sir यह मैंने a-point लिया था यह मेरा a-point था तो अगर मैं इस line के उपर दो projection बनाता हूँ तो क्या हूँ तो कुछ इस तरह का ही हम लोग आप लाइन segment का line segment दो line segment को हम लोग आप अभी यूज करेंगे आपने वन में कोश्चन आना चाहिए कि एक प्रोजेक्शन एक लाइन पर है तो दो आ सकते है क्या तो वह हम लोग करके देख रहे है ठीक है line segment is the line joining is the line joining the feet of the perpendicular आपे क्या था foot of the perpendicular या पे है feet of the feet of the perpendicular from its end on the line इसको समझेंगे अभी हम लोग on the line की मैंने जो लिखा हूँ इसका मतलब क्या है the projection of a line segment is the line joining the feet of the perpendicular from its ends on the line ठीक है तो इसको भी हम लोग समझेंगे तो common सी बात है आप एक हम लोग line draw कर लेंगे ठीक है line थोड़ी आड़ी हो सकती है इसको हम लोग नाम दे देते है अभी P,Q यह एक line हो गई अब हम लोग आपर दो projection मना देते है projection मतलब foot of the perpendicular एक line की उपर आप लोग की सिधी line तो यह हो गई आप लोग की एक line इसको मैं a days नाम दे देता हूँ और यह हमारा जो point यह हो गया इसी line पर मैं एक और line draw कर देता हूँ और यह भी क्या कह लेंगे आप लोग की projection और इसको मैं दे दिया point B अब क्या बोल रहा है is the line joining the feet of the perpendicular to from its end of the line इसका मतलब यह हो गया अगर हम लोग a,b line को joint कर देते हैं तो यहाँ पर एक angle बन जाएंग आप लोग का यह हम लोग ने आप जाइन कर दे हैं यहाँ पर एक angle बन गया इसको मैं लोग नाम देते हैं theta और अगर आप लोग यहाँ से देख रहे हो तो यहाँ पर भी आप लोग को एक angle बनते हुए दिख रहा है it's also theta तो अगर हम लोग इसका लिखने जाए तो यह a,b मतलब a dash,b dash यह हमारी क्या हो गया is the projection किस line पर हो गया is the projection of a,b on the line bq you get my point what I am saying यह जो आपका a dash है यह जो आपका b dash है यह क्या है is the projection of a,b on the line bq इस line के उपर bq और हम लोग इसको लिख सकते है a dash,b dash आप लोग को ऐसे क्या मिल रहा है a dash,b dash का आप लोग क्या मिल रहा है a,b into b मिल रहा है a into b और यह मिल रहा है theta तो common सी बात है line की बात कर रहे है तो यहाँ पर आ जाएगा a,b cos theta मतला गर हम लोग को projection निकालना है यहाँ का a dash,b dash का दो line के लिए तो हम लोग इसको a,b cos theta से निकाल सकते है अब इसके result को हम लोग discuss कर लेते हैं कि अगर हम लोग projection का use करके projection का use कर से हम लोग direction ratio निकाल रहे तो उसका result क्या होगा तो अब हम लोग discuss करते हैं कुछ results के projection के उपर तो यह पर आप लोग इसको adding ने सकते हो results of projection ठीक है results of projection ठीक है तो मैं क्या कर रहा हूँ अब हम लोग ने जिस चीज के उपर बात किये projection क्या होता है projection एक line है आप लोग का a,b या पर मैं एक perpendicular draw कर रहा हूँ a point हो गया तो यह जो a dash है आपका यह क्या आपका projection है तो the projection of the join of two points मैं आपर two points के उपर बात कर रहा हूँ तो मैं इसको लिखा देता हूँ आपको the projection the projection of the join of two points ले रहे जैसे हम लोग ने इसके पहले दो points लिये थे कौंते दो points लिये थे एक line draw किये थे इसके उपर आप लोग के आपर दो perpendicular draw किये थे यहांसे perpendicular draw किये थे और to the line था feet of the perpendicular तो यहां पर आपका एक angle बना था और यहां पर आपका एक line draw कर रहे थे यहां पर एक angle बना था इस line के उपफर क्या है दो angle बने थे जिसको लोग ने a dash into b dash is equal to a b cos theta कहा था तो अभी मैंने क्या किया तो projection of the join of the two points two points z1 and x2, y2, z2 on a line on a line having direction cosine मैंने आपको जब ही पताया कि हम लोग क्यों न बात कर रहे हो projection की वहां पर हम लोग क्या लिए a dash b dash is equal to a b cos theta मतला भी direction cosine था line की उपर बात कर रहे projection की उपर बात कर रहे तो common सी बात है कि वहां से हम लोग direction cosine निकाल सकते है तो having direction cosine direction cosine क्या बोलते है हम लोग direction cosine को d dot comma c dot is direction cosines l comma m comma n is क्या होंगे इसकी direction cosine common सी बात है l x2 minus x1 पहली बार नहीं पढ़ रहे है पुराणी वीडियो अगर आप लोग देखते हो तो आपको समझ में आ जाएंगा कि अगर कोई भी दो point अगर आप लोग के दिये हुए है तो उसका direction cosine क्या होता है बस यहां आप लोग अभी हम लोग use कर रहे है projection को तो फू इस चीज़े बदलेंगी बाकि आप लोग इस चित्ती भी चीज़े same रहेंगी तो m into y2 minus sorry y2 minus y1 plus n z2 minus z1 you get my point what I am saying फिरस हम लोग इस चीज़ को समझ लेते हैं the projection of two two points अगर दिये हुए है the projection of the joint of two points अगर दिये हुए this points are this तो on a line having direction cosine अगर दिये हुए l,m,n तो उसका result होंगा वो इस तरह से आप लोग के सामने कुछ होंगा तो आप लोग को यहाद यह चीज़े रखना है बस यह अगर दो points आप लोग को कहीं पर दिये हुए है direction cosine के साथ तो उसको सीधा multiply करना है और x2-x1,y2-1,z2-z1 यह कैसा तरह से आता है यह हम लोग इसकी previous video में चल रही है solid geometry हम लोग solid geometry को पढ़ रहे है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं solid geometry है आप लोग पहली बार पढ़ रहे हो इसके कुछ terms को आप लोगों ने 11th और 12th standard में पढ़ लिया है जा हम लोग यह पर revise कर रहे हैं और कुछ अच्छे topics को पढ़ने के लिए अपनी जो आप लोग पर बात किया direction, cosine, direction, ratio उसके कुछ results और इस video में हम लोग ने बात किया projection क्या होता और उसके चोटा सा result तो अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे plane के उपर और the state line और उसके कुछ results के उपर तो इस video में इतना ही अगली वीडियो में लोग फिर मिलेंगे अगर आप लोग